नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने चैनल Mathe Star में। तो आज हम चर्चा करेंगे हेक्टेयर और एकड़ की। तो सबसे पहले हम बताते हैं कि एक हेक्टेयर क्या होता है। तो जो एक हेक्टेयर होता है वो दस हजार वर्ग मीटर का होता है। तो एक हेक्टेयर जो होता है वो दस हजार वर्ग मीटर का होता है। जैसे अगर कोई हमारे पास एरिया है सौ मीटर लंबा और सौ मीटर चौड़ा, तो अगर इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये हो जाएगा सौ गुणा सौ अर्थात दस हजार वर्ग मीटर। तो ये जो एरिया होगा वो एक हेक्टेयर का होगा। अच्छा, हेक्टेयर को हम मीटर से नाप लेते हैं, सौ मीटर लंबा और सौ मीटर चौड़ा। इसी प्रकार से जो एकड़ होता है तो एकड़ को हम इस प्रकार से नहीं नाप पाएंगे। तो एकड़ होता क्या है, तो एकड़ हमारा जो होता है वो आप देखिए, जो हमारी जरीब होती है, ये पुरानी पद्धति है, एकड़ जब जरीब से नाप नपाई होती थी तो जरीब से ही एकड़ बनाया गया था। तो जरीब हमारी होती है छियासठ फुट की। जो छियासठ फीट की एक जरीब होती है तो दस जरीब लंबा, ये होगा दस जरीब लंबा और एक जरीब चौड़ा। ये जो हमारा एरिया होगा वो क्या होगा, एक एकड़ होगा। अर्थात एक जरीब लंबा और एक जरीब चौड़ा होता है वो क्या होता है, वो एकड़ का दसवां हिस्सा होता है, अर्थात दस डेसिमल होता है। तो अब ये जो है कितना हो जाएगा, तो इसकी लंबाई हो जाएगी, इसकी लंबाई हो जाएगी छियासठ गुणा दस यानी कि छः सौ साठ फीट। और चौड़ाई कितनी हो जाएगी, चौड़ाई हो जाएगी एक जरीब अर्थात छियासठ फीट। अब यहाँ पर देखेंगे कि जो हमारी लंबाई है, लंबाई 660 है और चौड़ाई इतनी है, तो हमारा इसका जो क्षेत्रफल होगा अगर हम फुट में निकालेंगे तो ये हो जाएगा 660 गुणा छियासठ, तो ये हो जाएगा तैंतालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फीट या वर्ग फुट कह लो। तो एक एकड़ में इतने वर्ग फुट होते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे कि एक जो फीट होता है, एक फीट में होता है कितना, zero point three zero four eight metre. यहाँ फुट है और यहाँ मीटर है, तो ये हमारा एक फुट में इतने मीटर होते हैं। अब बात करते हैं हम कि अगर यहाँ फुट गुणा फुट करें, एक फुट गुणा एक फुट, और यहाँ पर हो जाएगा जीरो पॉइंट तीस अड़तालीस मीटर। तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक फुट स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ कितना हो जाएगा, एक फुट स्क्वायर में zero point zero nine two nine zero three square metre, यानी एक वर्ग फुट में zero point zero nine two nine square metre होंगे। अब हमारे पास जो एकड़ का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, तैंतालीस पाँच सौ साठ। तो अगर हम तैंतालीस पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट में वर्ग मीटर निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ देखिए तैंतालीस पाँच सौ साठ जो फुट स्क्वायर है इसको हम निकालेंगे तो इसमें इसका गुणा कर देंगे, तो तैंतालीस पाँच सौ साठ गुणा Zero point zero nine two nine zero three. अब जब हम इसका जो गुणा करेंगे तो जब गुणा करेंगे तो गुणा आ जाएगा इसका four zero four six point eight five six four. तो ये हमारा क्या आ जाएगा, स्क्वायर मीटर आ जाएगा। यानी कहने का मतलब हुआ एक एकड़ बराबर चालीस छियालीस point eight five six four square metre या मीटर स्क्वायर, कुछ भी कह सकते हैं। तो यहाँ से हमें एक एकड़ का मान वर्ग मीटर में निकल आया, यानी एक एकड़ में चार हज़ार छियालीस वर्ग मीटर होते हैं। तो इसी प्रकार से अगर हम बात करें कि हमें हमारे पास कोई रकबा है या क्षेत्रफल है, जैसे दो दशमलव चौंतीस एकड़ है, और हमें इस रकबा को हमें किसमें निकालना है, इसमें हमें हेक्टेयर में निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो इसमें दो पॉइंट चौंतीस का हम गुणा कर देंगे। तो जब इसमें गुणा करेंगे दो पॉइंट चौंतीस का, तो ये हमारा आ जाएगा। सबसे पहले एक मिनट हमें इसको एकड़ से हेक्टेयर में निकालना है। तो देखिए हम पहले ही बता चुके हैं कि जो वर्ग मीटर होते हैं वो हेक्टेयर में होते हैं दस हज़ार। तो अगर हम इसमें दस हज़ार का भाग दे देंगे तो ये आ जाएगा zero point four zero four six eight five, ये हमारा हेक्टेयर आ जाएगा, ये हमारा हेक्टेयर। तो एक एकड़ में कितना हेक्टेयर हुआ, जीरो दशमलव four zero four six eight, तो इतना हुआ। तो अब हमारे पास जो खेत है वो है दो दशमलव चौंतीस एकड़। अब इसको हमें क्या करना है, इसको हमें हेक्टेयर बनाना है। तो हेक्टेयर बनाने के लिए दो दशमलव चौंतीस में जीरो दशमलव four zero four six eight इसका हम गुणा करेंगे। तो जब इसमें गुणा करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा zero point nine four six nine hectare. जो हेक्टेयर है उसे हम चार अंकों तक लेते हैं, और जो हम एकड़ निकालते हैं उसको दो अंकों तक लेते हैं। तो दो पॉइंट चौंतीस एकड़ का हमारा कितना हेक्टेयर हुआ, इतना। अगर और कोई हमारे पास कम, इससे कम है, जैसे एक पॉइंट सतासी है, एक पॉइंट सतासी एकड़ भूमि है हमारे पास, अगर हेक्टेयर की बात करेंगे तो ये हो जाएगा एक पॉइंट सतासी गुणा zero point four zero four six eight. जब इसका गुणा करेंगे तो आ जाएगा zero point seven five six seven. तो ये हमारा कितना हो जाएगा, हेक्टेयर हो जाएगा। तो अगर हमें एकड़ से हेक्टेयर बनाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका गुणा करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि जो हमारा एक एकड़ है उसमें इतने हेक्टेयर आ गए। अगर हम हेक्टेयर की बात करें, जैसे एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर की, तो एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होंगे, तो एक हेक्टेयर में एकड़ होंगे एक बट्टा, जैसे एकड़ में हेक्टेयर इतने हैं तो इसका हमें इसमें भाग दे देंगे zero point four zero four six eight five का जब भाग देंगे तो ये आ जाएगा दो point four seven one zero five.
तो एक हेक्टेयर में हमारे एकड़ कितने होंगे? एक हेक्टेयर में एकड़ होंगे दो दशमलव चार सात एक, और उसके बाद छोटी राशि छोड़ देंगे। तो एक हेक्टेयर में हमारे एकड़ हो गए दो दशमलव चार सात एक। अगर हम बात करें, जैसे हमारे पास जो ज़मीन है वो है दो दशमलव छः पाँच तीन हेक्टेयर। अब हमें इस ज़मीन का क्या करना है, इसमें एकड़ बनाने हैं। तो अगर हमें इसमें एकड़ बनाने हैं तो एकड़ इसमें कैसे बनाएंगे, तो ये हो जाएगा दो दशमलव छः पाँच तीन और इसमें हम कितने का गुणा कर देंगे, दो दशमलव चार सात एक का। इसमें इतने का हम जब गुणा करेंगे तो गुणा करने के बाद जो हमारी राशि आई छः दशमलव पाँच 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 सात। तो अब आप देख पा रहे होंगे छः दशमलव पचपन, छः दशमलव पचपन, साढ़े पचपन हो गया। तो अगर हमें एकड़ में लिखेंगे तो छः एकड़ और पचपन डेसिमल दो ही अंक तक लेते हैं। अगर यहाँ जो है ज़्यादा संख्या है तो हम यहाँ लगभग में भी ले सकते हैं। अगर सात आठ नौ के करीब है तो ये छप्पन भी कर सकते हैं। तो छः एकड़ पचपन डेसिमल हो गया। अगर हमारे पास कोई छोटी और राशि है जैसे point eight seven six hectare है, तो अगर इसमें हम जो है एकड़ बनाएंगे तो दो दशमलव चार सात एक का गुणा कर देंगे, तो ये मान के चलिए है दो पॉइंट सोलह छियालीस। तो अब हम दो अंक तक लेंगे तो ये हो जाएगा दो एकड़ सोलह डेसिमल। तो अब हम यहाँ पर एक चीज़ समझे कि एक हेक्टेयर बराबर दो दशमलव चार सात एक एकड़ होता है और एक एकड़ बराबर zero point four zero four six eight इतने हेक्टेयर होता है। तो अगर हमें हेक्टेयर से एकड़ बनाना है तो हमें दो दशमलव चार सात एक का गुणा करना पड़ेगा और एकड़ से हेक्टेयर बनाना है तो इस संख्या का भाग देना पड़ेगा, वो इस संख्या का गुणा करना पड़ेगा। लेकिन बेहतर होगा कि आप इसी से काम चलाएं। जैसे हेक्टेयर से एकड़ बनाएंगे तो दो दशमलव चार सात एक से गुणा कर देंगे तो हमारा एकड़ बन जाएगा। और अगर एकड़ से हेक्टेयर बनाएंगे तो इसका गुणा, ये संख्या याद नहीं रहेगी, ये संख्या याद रह जाएगी, तो इसका भाग दे लेंगे। तो अगर एक हेक्टेयर में हमारे दो दशमलव चार सात एक एकड़ होते हैं तो चार हेक्टेयर में कितने होंगे, चार गुणा दो पॉइंट चार सात एक एकड़ हो जाएगा। और अगर पाँच हेक्टेयर में निकालने हैं तो पाँच गुणा इतने एकड़ हो जाएंगे। अगर हमारे पास एकड़ दी गई है, जैसे हमारे पास दस एकड़ है और उसमें हेक्टेयर निकालने हैं तो दस में इसका भाग दे देंगे तो हमारे क्या आ जाएंगे, हेक्टेयर आ जाएंगे। तो ये चीज़ याद रखनी है कि हेक्टेयर से एकड़ बनाएंगे तो इसका गुणा करना है और एकड़ से हेक्टेयर बनाएंगे तो इसका भाग देना है। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।